दोस्तों, बिहार बोर्ड का इंटर का यानी कि 11th का registration 2022-24 सेशन के लिए शुरू हो गया है। तो मैं इस वीडियो में 2-3 बातें आपको बताने वाला हूं जो रजिस्ट्रेशन से पहले आपका जानना बहुत ज़रूरी है। क्योंकि देखिए, आपने एडमिशन कराया तो एडमिशन में सब्जेक्ट कुछ और चुना, डिटेल कुछ और भरा, लेकिन अभी जो रजिस्ट्रेशन होने वाला है इसमें कुछ बातों का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। सबसे पहली बात तो मैं आपको ये बता दूं कि भले ही बिहार बोर्ड ने ये नोटिफिकेशन जारी कर दिया 11th के रजिस्ट्रेशन का, 11th registration 2022-24 का, लेकिन देखिए नोटिफिकेशन जारी होने के तुरंत बाद कभी भी किसी भी कॉलेज में तुरंत रजिस्ट्रेशन का जो प्रोसेस है वो शुरू नहीं होता, उसमें 2-4 दिन टाइम लगता है। तो जनरली कोई भी काम मंडे से शुरू करने पर लोग प्राथमिकता देते हैं, तो आप अपने कॉलेज में मंडे को जाइए। मंडे या ट्यूसडे से लगभग सभी +2 स्कूलों में और कॉलेजों में ये 11th यानी इंटर 2022-24 का रजिस्ट्रेशन शुरू जरूर हो जाएगा। इसके बारे में पहले भी मैंने एक वीडियो बना करके आपको बता दिया था कि ये रजिस्ट्रेशन फॉर्म कैसे सही सही भरना है। उस वीडियो को आप चैनल पर जाकर देख सकते हैं। नोटिफिकेशन और फॉर्म डाउनलोड करने के लिए Skylight Study के वेबसाइट पर जाएं, वहां पर नोटिफिकेशन और आर्ट्स, साइंस, कॉमर्स तीनों का रजिस्ट्रेशन फॉर्म भी डाला हुआ है, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। अभी हम जिस टॉपिक पे बात करने वाले हैं कि आपने जब एडमिशन कराया था इंटर में, यानी कि 2022-24 सेशन में, तो इंटर में जो एडमिशन कराया आपने उसमें मान लीजिए कि आप कॉलेज गए, वहां जाकर के आपने एडमिशन फॉर्म भरा, फॉर्म में आपने जो सब्जेक्ट चुन लिया, तो ऐसा कोई जरूरी नहीं कि अभी रजिस्ट्रेशन फॉर्म में आप सब्जेक्ट को चेंज नहीं कर सकते, क्योंकि वो जो फॉर्म एडमिशन वाला आपने भरा था वो तो आपके कॉलेज तक रह गया, वो बिहार बोर्ड तक तो गया ही नहीं। अभी पहली बार रजिस्ट्रेशन में आपका डिटेल जाएगा बिहार बोर्ड के पास, तो अभी आपको जो सब्जेक्ट चाहिए वही सब्जेक्ट आपको रजिस्ट्रेशन फॉर्म में भरना है। अब ये नहीं सोचना है आपको कि हमने एडमिशन में ये चुना था, हमने एडमिशन में वो भरा था, उससे अब कोई मतलब नहीं। अभी जो सब्जेक्ट चाहिए वो आप रजिस्ट्रेशन फॉर्म में भरिए, यही सब्जेक्ट आपका हमेशा के लिए इंटर में रह जाएगा। तो इस बात का ध्यान जरूर रखें। अगर किसी और विवरण को, मान लीजिए एड्रेस हो गया या फिर मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी या फिर अन्य कोई भी चीज जो आपने एडमिशन कराते वक्त अपने एडमिशन फॉर्म में भरा था, अभी कोई जरूरी नहीं कि आप रजिस्ट्रेशन फॉर्म में वही भरें। आपको जो सही डिटेल अभी चाहिए उस डिटेल को अपने रजिस्ट्रेशन फॉर्म में भरिए, क्योंकि ये डिटेल जाने वाला है बिहार बोर्ड को, यही आपके रजिस्ट्रेशन कार्ड में रहेगा, यही आपके एडमिट कार्ड में रहेगा। और पास करने के बाद जो इंटर का मार्कशीट मिलेगा, प्रोविजनल मिलेगा, माइग्रेशन सर्टिफिकेट मिलेगा, ओरिजिनल सर्टिफिकेट मिलेगा, सब में इंटर में यही डिटेल रहेगा जो अभी आप रजिस्ट्रेशन में भरेंगे। तो एडमिशन से इसका कोई मतलब नहीं है, इस बात का ध्यान रखें। दूसरी बात कि इंटर 2022-24 11th का रजिस्ट्रेशन फॉर्म भरते समय इस बात का बहुत खास ध्यान रखें कि जो आपका नाम मैट्रिक में है, जो आपके पिता का नाम मैट्रिक में है, जो आपकी माता का नाम मैट्रिक में है और जो डेट ऑफ बर्थ मैट्रिक में है, सेम टू सेम ये चार चीजें आपको इंटर के रजिस्ट्रेशन फॉर्म में भी रखना है। इससे क्या होगा कि आपका मैट्रिक का जो डिटेल है वो और जो इंटर आप करने वाले हैं वो दोनों का डिटेल बिल्कुल सेम हो जाएगा। और ये सेम रखना बहुत जरूरी है, वरना आगे चल करके आपको बहुत पछताना पड़ सकता है। मैंने ऐसे बहुत सारे केसेस देखे हैं, बहुत सारे ऐसे एग्जाम्पल देखे हैं जब मैट्रिक और इंटर में छात्रों का डिटेल अलग अलग होता है, हाथ में आई हुई नौकरी उनसे छिन जाती है, तो उस वक्त कैसा महसूस होता होगा आप समझ सकते हैं।
ऐसी नौबत ना आए इसलिए ध्यान रखिए कि registration form में अपना नाम, पिता का नाम, माता का नाम और डेट ऑफ बर्थ, ये चार चीजें आप वही भरें जो आपके मैट्रिक के मार्कशीट में छप करके आया है, बिल्कुल सेम, कोई भी स्पेलिंग में चेंजिंग बिल्कुल नहीं। ये चार चीजों पर बहुत ध्यान रखना है आपको, खास तौर से ध्यान रखना है। तीसरी महत्वपूर्ण बात की ये जो registration form आप भरने वाले हैं, इस registration form में मान लेते हैं कहीं पर काटकूट हो गया, ओवर राइटिंग हो गई, कोई डिटेल गलत हो गया, तो याद रखिए कि ये फॉर्म आपके स्कूल कॉलेज में ही रह जाने वाला है। बस आपका डिटेल केवल ऑनलाइन पोर्टल पर, बिहार बोर्ड के पोर्टल पर एंट्री होता है। तो registration form में गलती थोड़ी बहुत हो भी जाए और अगर कॉलेज एक्सेप्ट करता है तो आपको उसे जमा कर देना है, उसके लिए परेशान बिल्कुल नहीं होना है। हाँ, आपको आगे मौका भी मिलेगा, अगर कोई गलती रह भी जाती है तो डमी रजिस्ट्रेशन कार्ड आएगा, फाइनल रजिस्ट्रेशन कार्ड आएगा, डमी एडमिट कार्ड आएगा, फाइनल एडमिट कार्ड आएगा, इन सब में आपको सुधार करने का मौका मिलेगा, तो इसलिए चिंता बिल्कुल नहीं करनी है। तो इन बातों का ध्यान रखें registration form को भरने से पहले। और अगर फिर भी कोई सवाल बच जाता है तो कमेंट करके पूछें, मैं आपको जवाब देने का प्रयास करूंगा। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में।